हेलो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो लेके आ चुकी हूँ मैं आप लोग के लिए एक और न्यू रेसिपी। तो ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्थी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी होने वाली है। अगर आप लोगों को कोई भी टेस्टी और हेल्थी रेसिपी चाहिए तो आप लोग इसको एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी होने वाली है। तो आइए बिना देरी किए इसकी रेसिपी देख लेते हैं हम लोग। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ मुंबई का कीमा, मटन कीमा मैं आज बनाने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही फेमस भी है हमारे मुंबई में। तो आप लोग इसकी रेसिपी देख लीजिए। तो इसके लिए मैंने ले ली हूँ एक कुकर। कुकर में मैंने डाली हूँ दो बड़ा चम्मच तेल और तेल को मैं हाई फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए गर्म कर लूँगी थर्टी सेकेंड्स के लिए। तो मैंने रिफाइंड ऑयल ली हूँ। अगर आप लोग दूसरा तेल यूज़ करते हैं जो आप लोग डेली रूटीन में यूज़ करते हैं वो भी आप लोग ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो अब मैंने ले ली हूँ एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी, उतना भी बारीक नहीं, मीडियम साइज़ में ही कट करना है उसको। प्याज को भी हम लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे तेल के अंदर। और फ्लेम को रखना है हाई। तो हम लोग को थोड़ा प्याज को ब्राउन करना है। तो इसको बिल्कुल इस तरह से थर्टी सेकेंड्स के लिए चला चला के हम लोग ब्राउन करेंगे। तो जो प्याज है अब थोड़ा ब्राउन होना स्टार्ट हो चुका है। तो बिल्कुल मैं इस तरह से इसको चला चला के प्याज को अच्छे तरीके से ब्राउन कर लूँगी। और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी होने वाली है, तो आप लोग इसको एक बार ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलना, नहीं तो पछताओगे बाद में। तो अब मैं प्याज को जो है अच्छे से ब्राउन कर रही हूँ। ये देखिए मेरा जो प्याज है ब्राउन होने लगा है, अभी हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है ये। तो अभी हम लोग इसको थोड़ी देर के लिए बिल्कुल इसी तरह से चला के छोड़ देंगे ताकि अच्छे से ब्राउन हो जाए, लेकिन ज़्यादा देर के लिए नहीं छोड़ना है वरना जल जाएगा। और फ्लेम को हाई रखना है ताकि जो प्याज है वो जल्दी ब्राउन हो जाए और इसको ब्राउन होने में टाइम ना लगे। अगर फ्लेम को लो रखेंगे तो फिर ज़्यादा टाइम लग सकता है। इसके लिए जितना जल्दी हो सके मैं आप लोग को रेसिपी कवर करने की कोशिश करूँगी। तो जो प्याज है वो अभी ब्राउन होना स्टार्ट हो रहा है। तो अभी मैं इसको बिल्कुल इस तरह से बीच बीच में चलाती रहूँगी ताकि प्याज जो है एक साइड से जले नहीं और हर तरफ से अच्छे से ब्राउन हो जाए। तो बिल्कुल इस तरह से इसको बीच बीच में चलाते रहना है। ये देखिए, और प्याज को बीच बीच में अलग अलग भी करते रहना है, क्योंकि जब हम लोग कट करते हैं तभी कई लोग अलग कर लेते हैं और नहीं तो फिर होता भी नहीं है। तो इस तरह से इसको कर सकते हैं आप लोग। तो मैं बीच बीच में इसको अलग भी करती रह रही हूँ प्याज को। और अब जो मेरा प्याज है वो हो चुका है, ऑलमोस्ट ब्राउन हो चुका है ये प्याज। तो मैंने इसको कम से कम एक मिनट के लिए इस तरह से हाई फ्लेम पे चला चला के फ्राई करी थी। तो जो प्याज है वो ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसके अंदर वन के जी मैंने ले ली थी कीमा। कीमा मैंने बारीक कुटा हुआ ली थी और आप लोग को जैसा चाहिए आप लोग वैसा करवा के स्टोर पे से ले सकते हो, वहाँ से ही करके दे देते हैं ये लोग। तो मैंने कीमा वन के जी ली थी, उसको मैंने पहले ला के अच्छे से वॉश कर ली थी। दो पानी दो पानी वॉश करने के बाद मैंने उसको थोड़ी देर के लिए छन्नी में रख के छोड़ दी थी ताकि जो उसका पानी है वो निकल जाए अच्छे से, वरना इसके अंदर तेल रहेगा और अगर आप लोग पानी डालोगे तो फिर तेल उड़ के आग पर भी आ सकता है। इसके लिए ख़तरा नहीं लेना है। तो हम लोग पानी को मैंने छान ली थी कीमा में का अच्छे से। फिर उसके बाद मैंने इसको कीमे को इसके अंदर ऐड करी थी और अब मैं इसको अच्छे से चला लूँगी और प्याज को और कीमों को, कीमे को जो है वो अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, मैं, मैंने फ्लेम हाई रखी हुई, इसके लिए जो पानी है इसका थोड़ा सा पानी छोड़ा है कीमा तो वो पानी जो है थोड़ा उबलना स्टार्ट हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर थोड़े सूखे मसाले ऐड करूँगी। तो इसमें मैंने ले ली हूँ एक चम्मच हल्दी स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच धनिया। तो मैं ये सब तीनों मसाले को इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और गाइस ये जो रेसिपी है उसमें ज़्यादा मसाला भी नहीं लगता है। तो अगर आप लोग को ज़्यादा मसाला खाने वाला पसंद नहीं है रेसिपी तो आप लोग ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। बहुत ही हेल्थी वेजिटेबल से बनती है और मटन से भी बनती है। आप लोग ट्राई करना ज़रूर और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोग को ये रेसिपी मेरी कैसी लगी। और अगर आप लोग को ऐसी रोज़ ऐसी धमाकेदार टेस्टी और हेल्थी रेसिपी चाहिए तो देरी किस बात के यार, जाओ जाओ और फटाफट से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लेना याद से, ताकि मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पे आए। तो जाके मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करो ऐसी रेसिपीज़ के लिए। तो चलिए रेसिपी में आगे बढ़ते हैं। तो इसके लिए मैंने जो मेरा कीमा है उसको मैंने मसाले सब डाल के अच्छे से ब्राउन कर ली थी। ये देखिए कीमे को भी थोड़ा सा हम लोग भून लिए थे मसाले के साथ में, तो ये अच्छा लगता है, इसके लिए मैंने थोड़ा सा भून ली थी। तो अब मैंने इसके अंदर एक कटा और टमाटर ऐड करी थी इसके अंदर मैंने। ये देखिए, टमाटर को भी मैं कट करके इसके अंदर मीडियम साइज़ में ही कट करी थी, फिर उसको ऐड करके इसके अंदर ऐसे मिला ली थी। मैंने बड़ा साइज़ का टमाटर ली थी। आप लोग अगर आप लोग के पास मीडियम साइज़ में है तो आप लोग दो ले लो। तो अब देखिए जो मैंने फ्लेम है वो हाई रखी हूँ तो अब मेरा एक मिनट के बाद ये जो पानी है वो उबाल आना शुरू हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर थोड़े और मसाले ऐड करूँगी। ये मेरा सीक्रेट मसाला है जो मैंने पिछले वाले रेसिपी में भी बताई हूँ, बहुत सारे रेसिपी में मैं बताई हूँ, तो आप लोग जाके एक बार चेक कर लेना, मैं इसमें भी बता देती हूँ। तो इसमें मैंने ले ली हूँ पाँच से छः हरी मिर्च ली हूँ और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा नमक डाल के मैंने उसको दरदरा कूट दी। आप लोग मिक्सी वाट मिक्सर के जार में मत पीसिएगा इसको, वरना ज़्यादा बारीक हो जाएगा तो इसका टेस्ट जो है ना चला जाता है। इसके लिए हाथ से ही इसको कूट लीजिएगा। तो मैंने इसको कूट के और इसके अंदर डाल दी थी और अब मैंने वापस से इसको एक बार और अच्छे से चला ली ताकि जो मेरा मसाला है वो वापस से एक बार अच्छे से मटन में मिक्स हो जाए। तो अब मैंने ले थी, ले ली थी दो गड्डी मैंने पालक ली थी और एक गड्डी मैंने सोआ ली थी, तो उसको मैंने मीडियम साइज़ में कट कर ली थी बिल्कुल इस तरह से और उसको वॉश करके अच्छे से मैंने थोड़ी देर के लिए पानी सूखने के लिए रख दी थी और अब उसको भी मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगी। तो ये देखिए अब उसको भी मैं इसके अंदर ऐड कर चुकी हूँ और इसको बिल्कुल इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता चला लेना है। जो हमारा कीमा है और जो पालक है उसको बिल्कुल इस तरह से मिक्स करना है। तो मैं बोल रही थी ना कि आप लोग को बहुत ही हेल्थी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बताने वाली हूँ, तो यही है मेरी वो रेसिपी। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये इसके अंदर मैंने थोड़ी वेजिटेबल्स भी ऐड कर दिए ताकि जो मेरे व्यूअर्स है वो हेल्थी और टेस्टी रेसिपीज़ ट्राई कर सके मेरे चैनल से। तो आप लोग को अगर ऐसी ऐसी रेसिपीज़ चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोग को मेरी वीडियोस कैसी लगती है और इसको एक बार ट्राई करना बिल्कुल मत भूलना। तो ये जो है हमारा कीमा, उसको मैंने ऐसे बिल्कुल इस तरह से मिक्स कर ली हूँ पालक के साथ में। और ये देखिए पानी में वापस से उबाल आना शुरू हो चुकी है तो मैंने फ्लेम को रखी हुआ है और अब मैं इसका ढक्कन जो है लगा दूँगी। और इसको हम लोग कम से कम तीन से चार सीटी लगाएँगे ढक्कन लगाने के बाद। और आप लोग अपना पहले सीटी लगाने से पहले ढक्कन चेक कर लेना कि ढक्कन बराबर बैठा है या नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ढक्कन बैठता नहीं और सब्ज़ी जो है वो पूरी रेसिपी जल जाती है। तो इसके लिए मैं बोल रही हूँ कि आप लोग थोड़ा केयरफुल रहो और ढक्कन को आराम से चेक कर लेना बैठा है कि नहीं। और फिर उसके बाद सीटी लगा लेना तीन से चार। ये देखिए मेरी जो है सीटी लग रही है आराम आराम से। तो मैं इसको तीन से चार सीटी लगा लूँगी। आप लोग रेसिपी एक बार ट्राई ज़रूर कर, करके मुझे कमेंट में बता देना कि आप लोगों को कैसी लगी रेसिपी। तो ये जो है हो चुका है तो अब मैं इसको खोल लूँगी और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छा कलर आया है टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो आप लोग एक बार ट्राई करना मत भूलना इसको। और जो रेसिपी है वो मेरी मैं उसको चला लूँगी। ये देखिए जो मटन है मेरा कीमा है वो गलना स्टार्ट हो चुका है ऑलमोस्ट गल ही चुका है ये। तो इसको मैं एक बार और अच्छे से चला लूँगी। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। जो हमारा पालक है वो भी गल चुका है और जो कीमा है वो भी गल चुका है। पालक बाद में ही डालना है आप लोग शुरुआत में, जिस जिस तरह से मैंने सब मसाले डाले हैं ना, जब जब तभी डालना है। शुरुआत में पालक नहीं डालना है, वरना जो पालक है वो ज़्यादा गल जाएगा ये कीमे के साथ में। इसके लिए पालक को बाद में डालना है। और अब मैंने थोड़ा सा मटर ले ली थी, उसको मैंने छिल के और इसके अंदर ऐड कर दी थी धो के। तो मटर को थोड़ा ही मैंने ऐड करी थी, अगर आप लोग को पसंद नहीं है तो स्किप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए आप तीन से चार सीटी लगाने के बाद हम लोग इसको थोड़ा चला लिए थे मटर डाल के। तो अब मटर पकने के लिए भी हम लोग को थोड़ा देर छो, छोड़ना पड़ेगा इसको। तो मैंने क्या करी थी इसको हाई फ्लेम करके और थोड़ी देर छोड़ दी थी। तो जो मेरा पानी है वो उसमें भी अभी उबाल आना शुरू हो गई थी। तो पानी जो है वो थोड़ा सा सूख चुका है। तो अगर आप लोग को ग्रेवी बनाना है तो उसमें डाल लो थोड़ा सा पानी। लेकिन ज़्यादा मत डालना क्योंकि वैसे भी इसकी ग्रेवी होती नहीं है। फिर भी अगर आप लोग को चाहिए तो मैं बोल रही हूँ कि ग्रेवी बना लो क्योंकि इसकी ग्रेवी होती नहीं है कीमा सूखा ही अच्छा लगता है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि इसके अंदर ज़्यादा पानी ऐड बिल्कुल मत कीजिएगा, वरना पूरी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। आप लोग कम से कम एक कप ही पानी इसके अंदर ऐड करना। तो अब जो है मैं कीमे को अच्छे से सुखा लूँगी। ज़्यादा भी नहीं सुखाऊँगी मैं, बस थोड़ा सा सुखाऊँगी। और इसको भी, इसको मतलब थोड़ा सा हम लोग भून लेंगे। और अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी मीडियम साइज़ के कटे हुए मैंने धनिया ले ली थी, उसको मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। ये मैं हमेशा हर एक रेसिपी में अपने ऐड करती हूँ। और अब मैं इसमें भी ऐड कर रही हूँ। तो इसको ऐड करके हम लोग बिल्कुल इस तरह से चला लेंगे, ये देखिए।
तो अब मैंने इसको चला ली और ऑलमोस्ट मेरी जो रेसिपी है वो पूरी रेडी हो चुकी है। तो अब मैं इसको सर्व करके आप लोग को दिखाती हूँ। और आप लोग को एक बात और मुझे कहना था, आप लोग ने मेरे पिछले वाले वीडियो पे बहुत ही ज़्यादा प्यार दिया, उसके लिए दिल से thank you. मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप लोग मुझे इतना ज़्यादा प्यार देंगे, तो उसके लिए दिल से thank you. और आप लोग मेरे इस वाले वीडियो पे भी बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा और मुझे फुल सपोर्ट कीजिए, मुझे आप लोग के सपोर्ट की पूरी ज़रूरत है। तो ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए बने बने रहो मेरे चैनल के साथ में मुंबई का किचन, और सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लेना ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पे आए। तो इसको देखिए, बहुत ही अच्छा, अच्छी तरीके से जो है इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आया था कीमे का, और बहुत ही अच्छे तरीके से गल भी गया था ये। ये देखिए बहुत ही टेस्टी है होता है ये और बहुत हेल्थी होता है। तो आप लोग एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा बिना मसालों वाला। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।